नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने एकमात्र भरोसेमंद सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, वित्त मंत्रालय ने केंद्रीय कर्मचारियों के यातायात भत्ते संबंधी जो 7thpaycommission के रूल थे उनमें एक अहम बदलाव किया है। तो दोस्तों, इस अहम बदलाव से किन-किन केंद्रीय कर्मचारियों को किस-किस पे लेवल पे क्या-क्या बेनिफिट होगा, वो सारी इंफॉर्मेशन इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे आपको। दोस्तों, जैसा कि आपने अभी-अभी थंबनेल में देखा, उसी संदर्भ में 22 दिसंबर 2020 को वित्त मंत्रालय के एक्सपेंडिचर विभाग की तरफ से ये ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया है, जिसका सब्जेक्ट आप देख पा रहे हैं, केंद्रीय कर्मचारियों को जो यातायात भत्ता मिलता है डेली का, उसके रिएम्बर्समेंट करने के लिए यानी उसकी क्षतिपूर्ति के लिए 7वें पे कमीशन के रूल एंड रेगुलेशन के हिसाब से उनको रिसिप्ट और वाउचर देना होता है। उसके रिगार्डिंग ये लेटर जारी किया गया, ये ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया है, जिसमें 7वें पे कमीशन के जो ये अलाउंसेस को डिफाइन किया गया था वो 13 जुलाई 2017 का लेटर आया था। उसमें पैरा टू ई के सब क्लॉज 1 और 3 में कुछ अमेंडमेंट हुआ है। तो दोस्तों, ये है 13 जुलाई 2017 का ऑफिस मेमोरेंडम वित्त मंत्रालय के एक्सपेंडिचर विभाग का travelling allowance rules implementation of 7thpaycommission, यानी 7वें पे कमीशन के बाद जो ट्रेवलिंग अलाउंसेस के रूल एंड रेगुलेशन थे उस संदर्भ में। अब हम इसके टू ई के 1 और थर्ड क्लॉज में देखते हैं कि क्या-क्या कंडीशन है जिसमें कुछ परिवर्तन हुआ है। ये 2 है, यहाँ पर ये इंटाइटलमेंट दिया है जर्नी का, किसको क्या-क्या इंटाइटलमेंट है और उसको किस तरीके से क्या-क्या उनको फैसिलिटी है उसके बारे में बताया गया है। दोस्तों, टू ई के वन में क्लॉज में जो डेली अलाउंस ऑन टूर का जो इंटाइटलमेंट है पे लेवल के हिसाब से किस किस को कितना बनता है वो यहाँ पर डिस्क्राइब किया है। जैसे पे लेवल 5 तक बताया पाँच सौ रुपये पर डे है, पे लेवल 6 से 8 तक बताया आठ सौ रुपये पर डे और 9 से 11 के लिए बताया नौ सौ रुपये पर डे। इसी तरीके से 12 से 13 और 14 और उससे ऊपर वालों के लिए। इसी तरीके से ये टू ई का जो 3 सब क्लॉज है इसमें बताया गया रीएम्बर्समेंट ऑफ ट्रेवलिंग चार्जेस जो होता है एकोमोडेशन का, ठहरने का, पे लेवल 8 और उससे नीचे वालों का, उनको बिना वाउचर के पेड किया जाता है, सेल्फ सर्टिफाइड क्लेम मिल जाता है, जिसमें उन्होंने पीरियड ऑफ ट्रेवल और व्हीकल नंबर मेंशन करना होता है सेल्फ सर्टिफाइड। और अगर आपने जर्नी ऑन फुट की है, पैदल यात्रा की है, तो आपको बारह रुपये पर किलोमीटर के हिसाब से आप इसका क्लेम कर सकते हैं। ये आपके लिए पेएबल है। और फर्दर इसमें बताया दोस्तों कि अगर आपका डीए जब 50 परसेंट हो जाएगा तो ये अलाउंस ऑटोमेटिकली 25 परसेंट और इंक्रीज हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, आज के लेटर के हिसाब से इसमें क्या बदलाव किया गया है, जो कि पे लेवल 9 से 11 के लिए एप्लीकेबल है। अब 9 से 11 जो पे लेवल के केंद्रीय कर्मचारी हैं उनको भी वाउचर देने की जरूरत नहीं है, वो भी अब सेल्फ सर्टिफिकेशन के आधार पर अपने ट्रेवलिंग अलाउंस का क्लेम कर सकते हैं, जो कि अब तक पे लेवल 8 और उससे नीचे वाले पे लेवलों के लिए ही एप्लीकेबल था। दोस्तों, ये दोनों लेटर का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा और हमारी वेबसाइट पर भी ये लेटर आपको मिल जाएंगे। ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। JAI HIND, JAI BHARAT.